नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम. मैं nidhi shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 7 नवंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और आपको मैं आज मैं बताऊंगी कि भगवान कुबेर की पूजा आराधना क्यों की जाती है, आखिर क्यों होती है कुबेर देवता की पूजा। कुबेर जी देवताओं के कोषाध्यक्ष यानी द्वारपाल हैं। इन्हें यक्ष के राजा भी कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो लोग दीपावली पर कुबेर देवता की पूजा आराधना करते हैं उन्हें धन समृद्धि का आशीर्वाद मिलता है। कुबेर देवता को धन का देवता माना जाता है। वे अपने भक्तों के धन की रक्षा करते हैं। कुबेर जी की पूजा से घर में दरिद्रता दूर हो जाती है। कुबेर जी को भगवान शिव का अधिपति भी माना गया है। मान्यता है कि भगवान शिव गुण निधि की भक्ति से काफी प्रसन्न थे। उन्हें गुण निधि को अगले जन्म में धनपति होने का वरदान दिया। उसके बाद गुण निधि ही कुबेर देवता के नाम से प्रसिद्ध हुए। कुबेर राजाओं के अधिपति तथा धन के स्वामी हैं। वे देवताओं के धनाध्यक्ष के रूप में जाने जाते हैं, इसीलिए उन्हें राजाधिराज भी कहा जाता है। गंधमादन पर्वत पर स्थित संपत्ति का चौथा भाग इनके नियंत्रण में है। उनमें से सोलहवां भाग ही मानवों को दिया गया है। कुबेर जी को नौ निधियों के अधिपति भी कहा जाता है। इसीलिए दीपावली पर कुबेर देवता की पूजा आराधना माँ लक्ष्मी के साथ में जरूर करनी चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी अपने साथ में चंचल है तो चंचला है तो लक्ष्मी आती तो है पर बहुत जल्दी चली जाती है। इस लक्ष्मी को संचित करने के लिए लक्ष्मी के द्वारपाल यानी धन के द्वारपाल का होना बेहद आवश्यक है। इसीलिए कुबेर देवता की पूजा आराधना से वो लक्ष्मी स्थायी रूप से आपके घर में रहे। इसीलिए दीपावली पर माँ लक्ष्मी के साथ कुबेर देवता की भी पूजा आराधना की जाती है। अगर ये जानकारियाँ अच्छी लगती है तो इन्हें लाइक और शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाइए। चलिए बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी 7 नवंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल और बात करते हैं पंचांग की। तो कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि आज है, जो कि पूरे दिन और रात्रि रहने वाली है। मघा नक्षत्र आज ही के दिन आ रहा है, जो कि दोपहर चार बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। उसके बाद में पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज सिंह राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। काल योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर 12 बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो गुड़ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे।
और शुरू करते हैं आज का दैनिक राशिफल। धन त्रयोदशी के दिन आपको क्या खरीदारी करनी चाहिए जिससे आपके सुख समृद्धि में वृद्धि हो, उसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगी, तो वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए सुख सौभाग्य और समृद्धि लेकर आया है। आपके काम बनते चले जाएंगे। लाइफ पार्टनर का साथ और सहयोग मिलेगा। संतान की तरफ से शुभ समाचारों से भरा ये समय रहेगा और प्रेम संबंधों को आज के दिन स्वीकृति मिलती हुई दिखाई देगी। इस राशि के लोगों को धनतेरस पर चांदी के बर्तन खरीदने चाहिए, ये उनके लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृषभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए सोच समझकर आगे बढ़ने का है। कोई भी कार्य बिना स्ट्रेटजी बनाए ना करें। जल्दबाजी में कोई भी निवेश करने से बचे, वरना आपके जीवन में आर्थिक समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। बजट देखकर चलेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आज का दिन आपके माँ के साथ संबंधों को और अधिक खराब कर सकता है, इसीलिए अपनी माँ के साथ में वाद विवाद की स्थितियों से बचें। इस राशि के लोगों को धनतेरस पर चांदी और सोने के वस्तु या आभूषण खरीदना बहुत ही शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ अंक रहेगा नौ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मिथुन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके बल और पराक्रम को बढ़ाएगा। भाई बहनों के साथ आपकी ट्यूनिंग बढ़ेगी। छोटे भाई बहनों से वाद विवाद की स्थितियां समाप्त हो जाएगी। पैतृक संपत्ति संबंधी विवाद है तो उसका निपटारा आज के दिन होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन आपको माँ के साथ बहस नहीं करनी चाहिए और घर में कोई लग्जीरियस आइटम खराब हो सकता है, इसीलिए अपने चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखें। इस राशि के लोगों को सोने के आभूषण खरीदने चाहिए और हरे रंग का घरेलू सामान खरीदना आपके लिए फलदायी रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कर्क राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके कुटुंब में मान सम्मान को बढ़ाएगा। कुछ काम जो कि आपके अधूरे रह गए हैं वो द्रुत गति से संपन्न होंगे। वर्क प्लेस पर आपको विशेष लाभ की परिस्थितियां देखने को मिलेगी और आप अपनी वाणी से सबको मोहित करते हुए नजर आएंगे। इस राशि के लोगों को धनतेरस पर चांदी के आभूषण खरीदने चाहिए। धनतेरस पर चांदी का श्री यंत्र खरीद कर अपनी तिजोरी में रखने से आपको फायदा होगा। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सिंह राशि का हाल। आपकी खुद की राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके कंफ्यूजन की स्थिति से बाहर निकलने का है। थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर होगा, परंतु संबंधों में मजबूती जरूर आएगी। प्रैक्टिकल लाइफ में थोड़ा सा प्रैक्टिकल होकर चलें। प्रोफेशनली अपने कार्यों को सुचारू रूप से करने का प्रयास करें। जल्दबाजी में किए गए कार्यों का नुकसान आपको देखना पड़ सकता है। इस राशि के लोगों को तांबा और सोना खरीदना चाहिए, ये आपके लिए अति उत्तम रहेगा। धनतेरस पर तांबे के बर्तन और सोने की वस्तु खरीदने से मां लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहेगी। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कन्या राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस करके चलने का प्रयास करें। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधानी रखें। कोई भी कार्य ऐसा ना करें जिससे आपके अपनों का मन आहत हो जाए। इस राशि के लोगों को धनतेरस पर कांसे या हाथी दांत से बनी चीजों को खरीदना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा और शुभ अंक रहेगा पांच। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं तुला राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन विशेष लाभ की परिस्थिति आपके जीवन में लेकर आएगा। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। कार्य द्रुत गति से संपन्न होंगे। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों में विशेष लाभ की परिस्थितियां भी रहेगी। धनतेरस पर इस राशि के लोग सौंदर्य से संबंधित वस्तुएं खरीदें। आप इलेक्ट्रॉनिक चीजें और सोने और चांदी से संबंधित आभूषण भी खरीद सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा काला, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृश्चिक राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए कर्म प्रधान रहेगा। अपने कार्यों को सुचारू रूप से करने का प्रयास करें। आपके पिता के साथ आपके संबंध और अधिक मजबूत होंगे। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। इस राशि के लोगों को धनतेरस पर तांबे के बर्तन खरीदने चाहिए। इसके अलावा सोने और पीतल भी आपके लिए खरीदना शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं धनु राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके सुख, सौभाग्य और समृद्धि में वृद्धि करेगा। भाग्य आपका साथ देगा। अधूरे पड़े हुए कार्य द्रुत गति से संपन्न होंगे। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों में आपको विशेष लाभ की परिस्थितियां भी देखने को मिलेगी और आज के दिन आपके <clears throat> शिक्षा और अध्ययन अध्यापन से संबंधित शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। धनतेरस पर इस राशि के लोग सोने की चीजें खरीदे तो बहुत ही शुभ रहेगा। साथ ही सोने में भी निवेश कर सकते हैं। इसके अलावा पीले चीजें जैसे हल्दी आदि खरीदना भी शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मकर राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आठवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। अपने कार्यों को सुचारू रूप से करने के लिए आपको अधिक मेहनत की आवश्यकता रहेगी। आज के दिन यात्राएं करने से आपको बचना चाहिए। कोई व्यक्ति अगर आपको भ्रमित करे तो उसके भ्रम जाल में बिल्कुल भी ना आए। अपने विवेक और बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए अपने जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास करें। इस राशि के लोग धनतेरस पर लोहे में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा वाहन और सजावट की चीजें खरीदना आपके लिए शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा नौ।
अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कुंभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन वैवाहिक जीवन के मिठास को बढ़ा सकता है। आज के दिन आपके कार्य द्रुत गति से संपन्न होंगे। विवाह में आ रही बाधाएं समाप्त हो जाएगी। आज के दिन आपका विजन क्लियर होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। इस राशि के जातक चांदी और स्टील के बर्तन खरीद सकते हैं। दो या चार पहिया वाहन खरीदना भी आपके लिए शुभ रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मीन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधानी रखें और बहुत ज़्यादा मित्रों की संख्या ना बढ़ाएं। मित्र सोच समझ कर बनाएं, क्योंकि कुछ मित्र आपकी संख्या में ऐसे जुड़ सकते हैं जो कि आपके कार्यों में बाधाएं डाल सकते हैं। धनतेरस पर आपको चांदी के आभूषण और चांदी के सिक्के खरीदना शुभ फलदायी रहेगा। कुबेर देवता की कृपा आप पर बनी रहेगी। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा नौ। तो ये था 7 नवंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें 8955658362।